किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। जैविक बागवानी, जी हाँ, जैसा आपको पता है कि हमने एक जैविक बागवानी की सीरीज शुरू की है और उसका आज प्रस्तुत कर रहे हैं भाग दो। भाग दो में आज हम आपको बताएंगे बायो एजेंट के बारे में। आप सब ने इनके नाम सुने होंगे, जैसे ट्राइकोडर्मा है, बवेरिया बसियाना है, मेटारिजियम एनेसेपोली है, बेसिलस सबटिलिस है। इस प्रकार बहुत सारे बायो एजेंट होते हैं जिनका हमें प्रयोग करना होता है और ये एक बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं जैविक बागवानी में। अब जब बाजार से आप इन्हें खरीदना जाएंगे तो आपको थोड़ा ये पता होना चाहिए कि आप क्या खरीद रहे हैं। मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो आपने आज से पहले नहीं सुनी होंगी। आप एक एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, ट्राइकोडर्मा। ट्राइकोडर्मा एक जो जमीन में लगाते हैं उसके लिए एक फंगस होती है। बायो एजेंट साधारणतः दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं फंगस वाले और एक होते हैं बैक्टीरियल। जो फंगस वाले होते हैं और बैक्टीरिया होते हैं, अधिकतर उनको एक साथ हम प्रयोग नहीं करते। जो ये बैक्टीरिया और फंगस जो बायो एजेंट होते हैं, ये एक हमें पैकेट के रूप में मिलते हैं। इस पैकेट में 250 ग्राम ट्राइकोडर्मा देखिए, इसमें एक किलोग्राम ट्राइकोडर्मा है। अब आइए इसमें ये देखते हैं कि इन दोनों में अंतर क्या है, जो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। जो ये एक किलो का पैकेट है, इसमें ट्राइकोडर्मा क्या चीज है, आपने सुना होगा स्पोर्स। स्पोर्स का मतलब होता है कि जो बीजाणु होते हैं, जो फंगस के बीजाणु हैं, और वो फंगस के बीजाणु जिस अवस्था में मिलते हैं उसे हम बायोमास बोलते हैं। उसमें इनकी कितनी मात्रा होती है ये इस पर लिखा हुआ होता है। जैसे आप देखोगे two into ten raise to the power nine C F U, इसका अर्थ है कि दो गुना दस की पावर नौ यानी दो अरब प्रति ग्राम इसमें जीवाणु है। ये तो हुई इनकी संख्या की बात। आपको ये खरीदते टाइम ये ध्यान रखना है कि ten raise to the power कितनी है। नौ है तो एक अरब है, आठ है तो दस करोड़ है, और अगर सात हैं तो एक करोड़ है। ये एक ग्राम में इनकी मात्रा होती है। अब ये पाउडर तो है एक किलो, या आप इस पैकेट को देखिए, इस पैकेट में जो मात्रा है one into ten raise to the power nine है, यानी इसमें एक अरब है, उसमें दो अरब है, इसमें एक अरब है प्रति ग्राम। तो क्या हम ये माने कि ये जो पैकेट है बड़े वाला, जो एक किलो का पैकेट है, ये इस पैकेट से चार गुना ज़्यादा है? जी नहीं। आपको ये सुनकर बहुत आश्चर्य होगा। अब हम बात करते हैं कि किस प्रकार। आप देखिए कि इस पर लिखा हुआ है ट्राइकोडर्मा विरिड एक परसेंट। एक परसेंट का मतलब यह होता है कि इसमें जो बीजाणु हैं ट्राइकोडर्मा के, वो केवल एक परसेंट है और एक हजार ग्राम का एक परसेंट हुआ दस ग्राम। तो जो इसमें स्पोर्स की मात्रा है वो केवल दस ग्राम है और एक ग्राम में दो करोड़ हैं तो आपको बीस करोड़ मिले इसमें कुल। अब आइए दूसरे वाले में देखते हैं।
इसमें लिखा
हुआ है पांच परसेंट डब्लू पर डब्लू। इसका मतलब होता है कि वेट पर वेट। अगर ये ढाई सौ ग्राम का पैकेट है तो इसमें पाँच परसेंट के हिसाब से साढ़े बारह ग्राम आपको मिलता है। तो अब आइए मिलते हैं दूसरे पॉइंट पर। अगर इस एक किलो में आपको केवल दस ग्राम मिल रहे हैं तो बाकी क्या है? अगर इसमें साढ़े बारह ग्राम मिल रहे हैं तो लगभग दो सौ जो अड़तीस ग्राम है वो क्या चीज़ है? इसे कहते हैं कैरियर, यानी इनको रखने के लिए, जीवित रखने के लिए जो इनकी सेल्फ लाइफ होती है लगभग एक वर्ष, अगर ये धूम में ना रहें तो उसको जिंदा रखने के लिए इनको एक कैरियर की आवश्यकता होती है। इस पैकेट में कैरियर है टेलकम पाउडर, जबकि इस पर कहीं भी नहीं लिखा हुआ, ये कोई भी कंपनी नहीं लिखती, इसमें है टेलकम पाउडर। अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें लिखा हुआ होता है कि एक परसेंट, इसमें लिखा हुआ है एक परसेंट घुलनशील चूर्ण, यानी जो एक परसेंट है वही घुलनशील है और बाकी घुलनशील नहीं है। तो ये जो टेलकम पाउडर है ये चार से पाँच रुपए किलो होता है। अब आइए बात करते हैं दूसरे पैकेट की। इस पैकेट में जो ढाई सौ ग्राम है वो एक ऐसा मटेरियल है जो कि पूर्णतः घुलनशील है। इसमें लिखा भी हुआ है कि अट्ठानवे परसेंट घुलनशील। ये इन्होंने ढाई सौ ग्राम क्यों रखा? एक तो ये महंगा आता है और ये एक कार्बनिक पदार्थ है और कार्बनिक पदार्थ में आपको पता होगा कि जो बीजाणु हैं वो मल्टीप्लाई होते रहेंगे। आप चाहें तो इसको टेस्ट कर देख सकते हैं।
ये जो पैकेट है दूसरे वाला जिसमें टेलकम पाउडर है, इसमें सिर्फ उतने ही बीजाणु रहेंगे जितने के इसमें दिए थे। इनकी संख्या अधिक हो जाएगी, इसकी संख्या कम रहेगी, पहला फायदा। दूसरा फायदा, ये ये पूर्णतः घुलनशील है, जबकि ये घुलनशील नहीं है। इस पाउडर को अगर आप पानी में घोलकर ड्रिप से चलाएंगे तो आपको पूर्णतः घुलनशील पदार्थ ही मिलेंगे। लेकिन अगर इसमें आप एक किलो वाले पैकेट में जिसमें टेलकम पाउडर है, कोई भी हो, कई कंपनी बनाती है, जो टेलकम पाउडर है वो अघुलनशील होता है और वो जब आप इसको घोलेंगे तो तली में बैठ जाएगा। अगर ज़मीन में देंगे तो वो अघुलनशील अवस्था में ज़मीन में पड़ा रहेगा। आपने ध्यान दिया होगा कि कुछ कंपनियां जैसे वो ड्रिप के देने के लिए ये संस्तुति करते हैं कि आप हमारा घुलनशील वाला लो, जो लिक्विड फॉर्म में आता है उसको लीजिए। एक बात और ध्यान रखिए, वो महंगा बहुत होता है, इससे लगभग डेढ़ से दो गुना महंगा मिलता है आपको। ये तो हुई पहली बात। अब मैं इसकी एक बात और बताता हूँ किसान साथियों, आप ट्राइकोडर्मा और जितने भी बायो एजेंट हैं इनको कभी भी आप बिना मल्टीप्लाई करे नहीं लगाएं। इनको मल्टीप्लाई कब करना है ये मैं बताता हूं, कब नहीं करना है ये भी बताता हूं। आपने मेरी एक वीडियो देखी होगी 198, उसमें मैंने ये बताया था कि किस प्रकार के जो बायो एजेंट हैं उनको इकट्ठा मिला सकते हैं और उनको मल्टीप्लाई कैसे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। एक बात बिल्कुल सही ध्यान कर लीजिए कि आपको इन्हें गुड़ में मल्टीप्लाई बिल्कुल नहीं करना है। जितने भी बायो एजेंट के स्पोर्स होते हैं वो केवल और केवल कार्बन माध्यम में ही मल्टीप्लाई होते हैं और कार्बन का सबसे अच्छा स्रोत है गोबर की खाद, यानी गोबर से बनी हुई खाद, चाहे वो आपके घर की कुर्डी की खाद हो, खत्ते की खाद हो या आपकी वर्मी कंपोस्ट हो। अगर आपके पास ये भी नहीं है तो आप सरसों की खली, नीम की खली या बोन मील में भी इनको बना सकते हैं, चूंकि उसमें भी कार्बन की काफ़ी मात्रा होती है। अगर आप इनको मल्टीप्लाई करके लगाएंगे, इस बात की बहुत सारी वीडियो यूट्यूब पर अवेलेबल है कि कैसे मल्टीप्लाई करना है। गोबर की ढेरी बनाइए, उसमें मिला दीजिए इसको, जो भी बायो एजेंट आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और मिलाकर उसको 10 दिन तक छाया में रखिए और ये बहुत मात्रा में मल्टीप्लाई हो जाएंगे और तब पूरे खाद में मिलाकर इनको दीजिए। ये होता है सही तरीका। अगर आप इनको डायरेक्ट देते हैं तो आपको इनकी मात्रा कई गुना रखनी पड़ेगी। जैसे कि आपने देखा होगा कुछ कंपनी, मेरे साथ भी हुआ है, उन्होंने बताया कि आप प्रति पौधा 5 ग्राम से 10 ग्राम दीजिए, क्योंकि पौधों में नीमाटोड आया था। लेकिन अगर उसे ही खाद में मैं मल्टीप्लाई कर के लगाऊं तो मेरे को केवल 1 ग्राम प्रति पौधे की मात्रा लगेगी, वरना मेरे को पाँच से दस ग्राम देना पड़ेगा। अब आप देखिए कि मेरी बचत कम से कम पिछहत्तर से अस्सी परसेंट होगी और बचत भी एक आमदनी है जो मैं बताता हूँ। इस वीडियो को बनाने का तात्पर्य मेरा केवल यही था कि जो भी चीज़ आप खरीदें उसके बारे में आपको ज्ञान होना चाहिए कि हमें कितनी मात्रा में खरीदनी चाहिए। जो कंपनी वाले कहते हैं उस पर मत जाइए, दो तीन प्रोडक्ट का आप तुलनात्मक अध्ययन करिए, उनको देखिए। अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं आ रहा तो दोनों कंपनियों के प्रोडक्ट, ये छोटे वाला पैकेट भी और बड़े वाला भी, अपने खेत में कुछ लाइनों में इसको लगाइए, कुछ में इसको लगाइए, अंतर आपको स्पष्ट रूप से मिलेगा, आपको पता चल जाएगा। अगर ज़्यादा नहीं होगा तो कम भी नहीं होगा, लेकिन बचत कम मात्रा में मल्टीप्लाई कर लगाने से होगी और इसमें उतने ही स्पोर्स मिलेंगे और आपको मंगाने में भी खर्च कम होगा। किसान साथियों, एक बात मैं फिर बता देता हूं कि बायो एजेंट केवल कार्बन में ही मल्टीप्लाई होते हैं, तो खरीदते समय ये देखना है कि जो उसका कैरियर है क्या वो कार्बनिक पदार्थ है। टेलकम पाउडर को अवॉइड कीजिए और कार्बन वाला लेना शुरू करिए, पहली बात। दूसरी बात, अगर आपके पास नहीं मिल रहा है तो इसको पहले मल्टीप्लाई करिए कार्बनिक पदार्थ में, उसको मल्टीप्लाई कर जब आप पूरा खाद डाल रहे हैं उसमें मिला दीजिए और उसको लगाइए और आप इसका रिजल्ट देंगे। मैं ऐसे बहुत से किसानों से मिला हूं जो इस प्रकार करते हैं और उन्होंने कहा है कि जी मेरे खेत में मतलब इस प्रकार की जो मेन फंगस होती है, फ्यूजेरियम होता है, राइजोक्टोनिया होता है, ज़मीन से लगती हैं, ये नहीं है, बाकी पूरा गांव परेशान है। मैं आपको एक वीडियो में ऐसे किसानों से भी मिलवाऊंगा। एक बात और ध्यान रखिए, इसको कभी भी गुड़ में मल्टीप्लाई मत करिए, ये अवैज्ञानिक तरीका है, ये अंधविश्वास है, ये अपनी सोची हुई है। ध्यान रखिए, अगर गुड़ से ये मल्टीप्लाई होता तो ये कंपनियां एक बार प्रोडक्ट बनाने के बाद बंद हो चुकी होती और आप इन्हें गुड़ से मल्टीप्लाई कर जैसे वेस्ट डिकम्पोजर करते अपने आप बनाते रहते। ऐसा नहीं है, कंटामिनेशन से स्पोर्स मर जाते हैं। अगर आपको मेरी बात पर यकीन ना हो, आप गुड़ से मल्टीप्लाई करिए, उनको पाँच दिन रखिए या दो दिन रखिए और पहले दिन का सैंपल लीजिए और जिस दिन आप लगाएंगे मल्टीप्लाई करने के बाद उसका सैंपल लीजिए, आप उनका सी एफ यू काउंट कराइए, आपको अपने आप ही पता चल जाएगा। अंतिम बात एक बार और कहना चाहूँगा, ट्राइकोडर्मा को कभी भी आप स्प्रे नहीं करिए। ट्राइकोडर्मा ज़मीन में पाए जाने वाले पैथोजन्स नामक जितने भी फंगस होते हैं, पैथोजन फैमिली के जितने फंगस होते हैं, उनके लिए होता है। अगर आप इसे स्प्रे करेंगे इसका कोई रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। यह बात मेरे को एक बहुत मशहूर वैज्ञानिक जिनका नाम है डॉक्टर राजन, आप गूगल पर डॉक्टर राजन लेबोरेटरी अगर टाइप करेंगे तो आपको मिलेंगे और वो इसके बहुत अच्छे उत्पाद बनाते हैं। मैंने उनसे कंफर्म किया है। एक और माइक्रोबायोलॉजिस्ट हैं तुषार भाई पटेल, मैंने उनसे भी कंफर्म किया है। जबकि मेरे को ऐसा सुनने में आया है कि कुछ वैज्ञानिक इसे कहते हैं इसको भी कर दीजिए, नहीं, ऐसा नहीं है, इस बात का कोई प्रमाण नहीं है। अगर है तो आप मुझे भेज सकते हैं। किसान साथियों, ये थी मेरी बायो एजेंट पर प्रस्तुति और जैविक बागवानी का भाग दो। अगले भाग में मैं बताऊंगा कि गोबर से बनी हुई खाद कितने प्रकार की होती है और आपको कौन सी प्रयोग करनी चाहिए। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।